श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, आज 25 अक्टूबर मंगलवार की अमावस्या सूर्य ग्रहण पर आपको तुलसी जी के पत्ते से बहुत ही अचूक उपाय करना है। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना, पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, हम सभी जानते हैं कि सूर्य के साथ राहु का किसी भी प्रकार का संबंध सूर्य ग्रहण कहलाता है। देखिए, सूर्य ग्रहण की वजह से ही वातावरण में आपके आसपास नकारात्मक शक्तियां बहुत ज़्यादा हावी हो जाती है, बहुत ज़्यादा मौजूद रहती है, तो जिसकी वजह से अशुद्धियां बढ़ जाती है। इसीलिए कहते हैं ना कि खाने को ढक करके रखना, तुलसी जी को ढक करके रखना, साथ ही साथ आपके घर के मंदिरों को ढक करके रखना, कुछ भी ग्रहण काल के समय खाना नहीं चाहिए। तो ऐसी जो चीज़ें होती हैं, देखिए वातावरण में अशुद्धियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती है, इसीलिए ऐसे कार्य करने के लिए बोला जाता है। देखिए, सूर्य ग्रहण का प्रारंभ होगा दो बजकर उनतीस मिनट से शुरू हो जाएगा, जो कि शाम तक छः बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। और सूर्य ग्रहण की जो अवधि रहेगी वो चार घंटे तीन मिनट की रहेगी और भारत में जो सूर्य ग्रहण जो है वो शाम को लगभग चार बजे दिखाई देगा। तो आपको सूर्य ग्रहण के बाद यानी कि छः बजकर बत्तीस मिनट के बाद या, या तो आप सात बजे के बाद ये उपाय करेंगे। देखिए, ग्रहण समाप्त हो जाने के बाद आपको क्या करना है, तुलसी जी के पत्ते लेना है। कितने भी पत्ते आप ले सकते हैं, पाँच, दस, पंद्रह, जो आपके पास हो। ध्यान रखें, ग्रहण समाप्त होने के बाद आपको तुलसी जी के पत्ते तोड़ना नहीं है। आपके घर में पुराने जितने भी तुलसी दल पड़े हैं वो आपको उपयोग में लेना है। ध्यान रखना, अगर आपके यहाँ पर तुलसी जी के पत्ते नहीं है तो आप क्या करेंगे, तुलसी जी की जो मिट्टी है, थोड़ी सी मिट्टी आपको लेना है और उसे आपको किसी भी जल के पात्र के अंदर डाल देना है। हो सके तो तांबे के पात्र के अंदर जल भरें और उसी के अंदर आपको ये तुलसी जी की मिट्टी या तो दल आपको मिला देना है। अब आप क्या करेंगे, इस जल से आपको आपके पूरे घर में छिड़काव करना है। देखिए, ग्रहण काल के दौरान कोई भी नकारात्मक शक्ति अगर आपके घर में आई होगी तो वो इससे दूर होने वाली है। स्वयं के ऊपर भी इसका छिड़काव करना चाहिए। हो सके तो आप जब स्नान करेंगे ग्रहण काल समाप्त हो जाने के बाद तो आपको थोड़ा सा जल ये आपको मिला देना है और इसी से आपको स्नान करना चाहिए। इससे आपके शरीर की सारी अशुद्धियाँ जो हैं वो सब दूर हो जाएगी। इस इसीलिए इस पवित्र जल का आपको छिड़काव करना चाहिए ताकि जो भी नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में पड़ने वाला होगा, कुछ भी बदलाव सूर्य ग्रहण के कारण कुछ भी आपके ऊपर नकारात्मक बदलाव पड़ने वाला होगा तो वो इस उपाय से दूर हो जाएगा। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है, आज रात्रि में सात बजे के बाद आप कभी भी ये उपाय कर सकते हैं। मुख्य द्वार पर भी आपको इसका छिड़काव करना है, जहां पर भी आप धन रखते हैं वहां पर भी छिड़काव करना है, आपके घर के मंदिर में छिड़काव करना है। ध्यान रखें, छिड़काव करते समय श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय या ओम महालक्ष्मी नमः या ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का आपको ज़्यादा से ज़्यादा जाप करना है। जो भी आप मंत्र जाप करें आपको करना चाहिए और साथ ही साथ इसका छिड़काव करना चाहिए। बस इतना सा उपाय करना है। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।